पिछले एपिसोड में आपने देखा कि गौरी भोला को अपने दिल की बात बताती है, लेकिन भोला उसे अस्वीकार कर देता है। तभी वहां पर किसी के आ जाने से सभी हैरान हो जाते हैं। अब देखिए आगे। हेलो
मिस गौरी जी, आपकी दोस्त आ गई है और मैं भी इनके बारे में ही बात कर रहा था।
एलिस, तुम यहाँ?
तुम यहाँ क्या कर रही हो?
मैं वो मैं मैं किसी काम से यहाँ जा रही थी। आप सभी को यहाँ देखा तो चली आई। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा किया। हाँ, हमें नए शहर में भी एक दोस्त मिल गई है, इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता।
नए शहर में नई दोस्त है या?
हम एलिस से यहीं आकर मिले हैं।
मैं अच्छे से जानता हूँ कि कौन किससे मिला हुआ है।
भोला, तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? तुम कैसी कैसी बातें कर रही हो?
तुम जानते भी हो कि मुझे चोट कैसे लगी? उसमें ये एलिस भी शामिल है। मेरे परिवार की मौत में एलिस शामिल है। तुम्हारा दिमाग खराब है। तुम एलिस को जानते भी नहीं हो और इसे अपनी दुश्मन बता रहे हो। अच्छा, अगर मैं ही झूठ बोल रहा हूं तो आप एलिस से पूछ लीजिए कि मेरी ये हालत किसने की है और अभी ये मेरे लिए ही आई है। मैं इसको अच्छे से जानता हूँ। भाई प्लीज।
भोला सच बोल रहा है। सभी ने एलिस को चौंकते हुए देखा।
एलिस, तुम भोला की बात का बुरा मत मानो, वो थोड़ा डिस्टर्ब है इसीलिए ऐसा कर रहा है।
नहीं, भोला सही है। इसकी जो भी हालत है उसकी मैं भी जिम्मेदार हूँ। तुम्हारी भोला से दुश्मनी क्यों है? तुम उसके साथ ऐसा क्यों कर रही हो? ये बात मैं और बॉस भी नहीं समझ पाए कि भोला की हमसे क्या दुश्मनी है। भोला कहता है कि बॉस ने उसके परिवार को मारा है, लेकिन ऐसा नहीं है।
तुम सब झूठे हो, झूठे हो तुम।
कल रात भोला ने रॉकी और गौरव को भी मार दिया।
हाँ, मार दिया और अब तेरे बॉस को भी मार दूंगा।
बॉस तुम्हें कल रात से ढूंढ रहे हैं और मुझे भी इसलिए ही भेजा है। तुमने फिर से किसी की जान ली? तुम पागल हो चुके हो क्या? तुम जानते नहीं कि सिम्बा कितना खतरनाक व्यक्ति है, फिर भी तुम मुझसे लड़ रहे हो।
ये खेल मैंने शुरू किया है और इसको खत्म भी मैं ही करूंगा।
मैं अभी भी कह रही हूँ कि रुक जाओ, इस लड़ाई को यहीं खत्म कर दो और यह शहर छोड़ दो।
मैडम, ये मेरा शहर है, आप यहाँ अजनबी हैं तो आप यहाँ से दूर जाइए, मैं नहीं जाऊंगा। और हाँ, आप सभी भी एलिस के दोस्त हो, इसका मतलब समझते हो कि आप सब भी इसमें शामिल हो।
ठीक है, बॉस तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, तुम खुद चलोगे या फिर?
जिसका इंतजार मैं बहुत दिन से कर रहा हूँ वो खुद मुझे बुला रहा है। इससे अच्छी बात मेरे लिए क्या हो सकती है?
ठीक है, चलते हैं फिर। भोला एलिस के साथ जाने के लिए तैयार हो गया। एलिस ने भोला को ऑटो में बिठाया और फिर लेकर चली गई। वहां सिम्बा अपने भूखे शेर के साथ भोला का इंतजार कर रहा था। जैसे ही भोला और एलिस ऑटो से निकले, सिम्बा की सारी टीम उसे मारने के लिए दौड़ी।
रुको, इसको ऐसे नहीं मारना जैसे इसने रॉकी और गौरव को तड़पा तड़पा कर मारा है। मैंने इसके लिए उससे भी ज्यादा दर्दनाक मौत सोच कर रखी है। हाँ, तुमको दर्दनाक मौत देने का अनुभव है, क्योंकि वर्षों पहले मेरे परिवार को भी दर्दनाक मौत दी गई थी। मेरी माँ, बहन और पिता तो याद होंगे ना तुम्हें? जब मेरी माँ रो रो कर जान की भीख मांग रही होगी, वो तो याद होगा ना तुम्हें? मुझे झूठी kahaniyan मत सुना, सिर्फ ये बता कि तुझे यहाँ किसने भेजा है। ये कोई झूठी कहानी नहीं है।
ये मेरा दर्द है। मैं तुम्हारी वजह से बचपन से अनाथ हूँ। तुमको किसी ने झूठी कहानी सुनाकर यहाँ भेज दिया है। मुझे तुम्हारे लिए दुख है, लेकिन तुम्हारे परिवार को मैंने नहीं मारा। मैं तुमको
भोला गुस्से में सिम्बा को मारने के लिए दौड़ा, लेकिन सिम्बा ने अपने शेर को छोड़ दिया, जिसके बाद शेर भोला पर टूट पड़ा। भोला शेर से लड़ने लगा। सभी लोग खड़े होकर ये अनोखी लड़ाई देख रहे थे। जैसे ही शेर ने भोला को खाने की कोशिश की, भोला ने उसके मुंह को पकड़ लिया। भोला आज हार मानने को या शेर से डरने को बिल्कुल तैयार नहीं था और कुछ देर की लड़ाई के परिणाम में ये हुआ कि शेर मारा गया। भोला के चेहरे पर खून लगा था, उसकी आंखें भी खून से लाल हो रही थी। भोला ने पास पड़ी हुई पिस्तौल को उठाया और सिम्बा की टीम पर गोली चला दी। कुछ गोली लगने से मर गए और कुछ डर के भाग गए। अब भोला के सामने एलिस और सिम्बा खड़े थे।
भोला, मेरी बात सुन। बदला, बदला और बदला। मैं शब्द के अलावा कुछ भी नहीं सुन पा रहा हूँ।
तुम्हारा कोई इस्तेमाल कर रहा है, तुमको बात समझनी होगी। तुम्हारी शक्तियों का कोई दुरुपयोग कर रहा है।
और तुम बदले के लिए बिल्कुल अंधे हो चुके हो। जब मेरा सामना नहीं कर सकते तो अब बहाने ही बना सकते हो। मैं सच बोल रहा हूँ, मुझे नहीं सुनना।
भोला ने सिम्बा को एक मुक्का मारा, लेकिन सिम्बा फिर भी उसको समझाने की कोशिश कर रहा था। भोला उसे लगातार पीटता जा रहा था। सिम्बा की भी सब्र का बांध टूट गया और उसने भी भोला को पीटना शुरू कर दिया। दोनों बहुत ही बुरी तरह लड़ाई कर रहे थे। सिम्बा भोला को मारते हुए तालाब की तरफ ले गया और दोनों वहां एक दूसरे को पीट रहे थे। एलिस दोनों को बचाने आई, लेकिन सिम्बा के हाथ से धक्का लगा और वो तालाब में गिर गई, जहां बहुत बड़े बड़े मगरमच्छ थे।
एलिस, एलिस!
जब तक सिम्बा ने एलिस को बचाने के लिए प्रयास किया, तब तक एलिस को एक मगरमच्छ ने निगल लिया। सिम्बा चुपचाप खड़ा रह गया, उसे कुछ समझ नहीं आया। तब तक पीछे से माही, गौरी और तुषार भी आ गए। भोला ने सिम्बा को धक्का मारा। सिम्बा भी तालाब में गिर गया और एक मगरमच्छ के मुंह का निवाला बन गया। तुमको अब चैन मिल गया होगा, क्योंकि तुम्हारा बदला जो पूरा हो गया है। अब तुम्हें खुशी हो रही है। आज तो जश्न होना चाहिए, क्योंकि तुमने एक जंग जो जीत ली है।
हाँ, आज जीत गया मैं। आज मेरे परिवार की आत्मा को शांति मिलेगी।
कभी नहीं, उन्हें कभी शांति नहीं मिल सकती।
तुम मेरे परिवार के लिए कुछ नहीं बोल सकती हो, क्योंकि मेरे परिवार के बारे में सिर्फ मैं जानता हूं।
तुमको ये याद है ना कि मैं यहाँ क्यों आई थी? मैं यहाँ डॉक्यूमेंट्री बनाने आई थी और उसके केंद्र में तुम थे। हम सभी को तुम्हारे बारे में पहले से पता है, लेकिन तुम्हारे परिवार का कातिल सिम्बा नहीं बल्कि कोई और है।
कौन है वो? और तुम सब कुछ पहले से जानती थी, तो मुझे कुछ बताया क्यों नहीं?
क्योंकि जो तुम कर रहे थे मैं ये सब नहीं चाहती थी। मैं प्यार करती हूँ तुमसे।
कौन है मेरे पिता का कातिल?
गौरी ने भोला को पूरी बात बताई। भोला वहां से बाबा चिमटी दास की कुटिया की तरफ चला गया और कुटिया में प्रवेश किया।
आज मैं तुम्हारा स्वागत करूंगा, क्योंकि तुम आज पूरा काम करके आए हो। नहीं, आज भी कुछ अधूरा छूट गया है। असली कातिल मारा नहीं गया। नहीं। सिम्बा को मार दिया, लेकिन अभी कुछ पूरा करने आया हूँ।
भोला ने अपना त्रिशूल निकाला।
ये त्रिशूल यहाँ क्यों लेकर आए हो? तुम ही सच बता दो, शायद बच जाओ। भोला मुझे मत मारना, मैं सच बताता हूँ। मैं कोई अघोरी नहीं हूँ, मैं साधारण मानव हूँ। मुझे सिम्बा से बदला लेना था, इसलिए मैंने तुम्हारा उपयोग किया, क्योंकि मैं जानता था कि तुम अपने परिवार की मौत का बदला लेने के लिए कुछ भी करोगे, इसलिए मैंने ऐसा किया। जब मैंने उस दिन देखा कि तुम आदेश को मार सकते हो तो सिम्बा को भी मार सकते हो। तुमने ऐसा क्यों किया और मेरे परिवार को किसने मारा? जब मैंने देखा कि तुम उस परिवार से हो जिसकी हत्या वर्षों पहले मेरे हाथों से हो गई थी, तो मैं बहुत डर गया था। और फिर मैंने तुम्हारी ताकत मणिकर्णिका घाट पर आदेश को मारते हुए देखी। मेरी पिछले कई वर्षों से सिम्बा से दुश्मनी है, लेकिन मैं उसका कुछ भी नहीं कर पा रहा था। इसलिए मैंने अपने दोनों दुश्मनों को आपस में लड़ा दिया और खुद एक तरफ हो गया। मैं घोरी नहीं हूँ, मैं सिम्बा से बदला लेने के लिए यहाँ भेष बदल कर रह रहा हूँ और इसीलिए मैंने अपना नाम बदला है। ये बहुत अच्छा किया।
भोला ने अपना त्रिशूल चिमटी दास की दोनों आंखों में गाड़ दिया। चिमटी दास बहुत तेज तेज चीख कर रोने लगा। वो पूरी कुटिया में इधर से उधर भाग रहा था। फिर भी भोला ने चिमटी दास की छाती में त्रिशूल गाड़ दिया और कुछ देर में ही चिमटी दास की तड़प तड़प कर मौत हो गई। माही गौरी और तुषार भी वहां पहुंच गए।
तुम सही थे, मैंने सिम्बा को बेवजह ही मार दिया।
कोई नहीं, तुमको भी यहाँ से चलना चाहिए। तीनों भोला को अपने साथ दिल्ली ले आए और साथ साथ रहने लगे। एक दिन तुषार ने गौरी और भोला से पूछा,
अब तुम दोनों शादी कब कर रहे हो?
दुल्हन तो कब से तैयार है?
मैंने भी कब मना किया है? <laughs> अरे वाह, फिर तो शादी की तैयारियां शुरू करते हैं। बिल्कुल।
तुषार और माही ने मिलकर भोला और गौरी के विवाह की तैयारियां की और दोनों की शादी कराई। भोला अब दिल्ली में ही काम करता है और अपने परिवार के साथ खुशी खुशी रहता है। समाप्त। हेलो फ्रेंड्स, आपको ये सीरीज कैसी लगी? कमेंट करके हमें जरूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।